सीमा पर हमलों के बीच Pakistan और Iran ने कूटनीतिक चुनौतियों का सामना किया। Pakistan और Iran के बीच हालिया सीमा हमलों ने राजनयिक गतिरोध पैदा कर दिया है, जिससे दोनों देशों को स्थिति का सावधानीपूर्वक आकलन करने के लिए प्रेरित किया गया है। इन हमलों, जिसके परिणामस्वरूप दोनों पक्षों के लोग हताहत हुए, ने क्षेत्रीय स्थिरता के बारे में चिंताएं बढ़ा दी हैं, विशेष रूप से मध्य पूर्व में चल रहे संघर्षों के संदर्भ में। बढ़ने की आशंका। Iran ने बताया कि हमलों के कारण उसके क्षेत्र के सीमावर्ती गांव में चार बच्चों सहित नौ लोगों की दुखद मौत हो गई। इसके विपरीत Pakistan ने अपने क्षेत्र पर ईरानी हमले के कारण दो बच्चों की मौत की बात स्वीकार की। दुखद घटनाओं के बावजूद Pakistan के विदेश मंत्री जलील अब्बास जिलानी ने तनाव बढ़ाने के प्रति देश की अनिच्छा पर जोर दिया। नेतृत्व समीक्षा और वैश्विक प्रतिक्रियाएं। सीमा पार घटनाओं के जवाब में Pakistan के कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवर उल हक काकर ने व्यापक राष्ट्रीय सुरक्षा समीक्षा करने के लिए सैन्य सेवा प्रमुखों के साथ एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई। संयुक्त राष्ट्र महासचिव Antonio Guterres और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन सहित अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने दोनों देशों से अधिकतम संयम बरतने का आग्रह किया। Pakistan के भीतर राजनीतिक प्रतिक्रियाएं। पूर्व पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने रक्षात्मक रुख की वकालत की, लेकिन भविष्य में सहयोग के लिए Iran के साथ बातचीत के महत्व पर जोर दिया। दूसरी ओर जेल में बंद पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने Pakistan पर हमले के लिए Iran की निंदा की और देश की अखंडता और सुरक्षा की रक्षा में कथित विफलता के लिए कार्यवाहक सरकार की आलोचना की। राजनयिक विकास। प्रारंभिक तनाव के बावजूद कार्यवाहक प्रधानमंत्री के नेतृत्व में Pakistan की कैबिनेट ने Iran के साथ पूर्ण राजनयिक संबंधों को फिर से स्थापित करने का निर्णय लिया। यह निर्णय दोनों देशों के विदेश मंत्रियों के बीच टेलीफोन पर हुई बातचीत के बाद लिया गया है, जिसमें सुरक्षा मुद्दों पर निकट सहयोग की पारस्परिक इच्छा व्यक्त की गई है। संयम के लिए अंतर्राष्ट्रीय आह्वान। रूस ने कूटनीतिक समाधान की आवश्यकता पर बल देते हुए क्षेत्र में संयम बरतने का आह्वान किया। चीन ने तनाव कम करने में रचनात्मक भूमिका निभाने की पेशकश की, जबकि यूरोपीय संघ ने हमलों पर अत्यंत चिंता व्यक्त की। संयुक्त राष्ट्र प्रमुख की चिंता की अभिव्यक्ति ने सैन्य हमलों के संभावित व्यापक प्रभावों को रेखांकित किया। Baluch Liberation Army की धमकी। कूटनीतिक घटनाक्रम के बीच अलगाववादी समूह Baluch Liberation Army ने जवाबी कार्रवाई की धमकियां जारी की, जिससे स्थिति में जटिलता की परत जुड़ गई। बाजार प्रभाव और सुलह प्रयास। Pakistan के शेयरों में अस्थायी गिरावट देखी गई है। मौजूदा तनाव आर्थिक नतीजों के बिना नहीं रहा है। तनाव कम करने की मांग करते हुए Pakistan ने Iran के अंदर जवाबी हमले किए, लेकिन बाद में एक सुलह संदेश भेजा, जिसमें आगे बढ़ने में कोई दिलचस्पी नहीं होने की पुष्टि की गई। निष्कर्ष। Pakistan और Iran के बीच उभरती स्थिति क्षेत्रीय भूराजनीति की नाजुक प्रकृति को उजागर करती है।
जबकि संबंधों को फिर से स्थापित करने के लिए राजनयिक प्रयास चल रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय सतर्क है और सीमा हमलों के बाद स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए बातचीत और संयम के महत्व पर जोर दे रहा है।